अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to bike Mania PK. आज की हमारी जो वीडियो है वो है डेली यूजेज मोटरसाइकिल्स के ऊपर। लास्ट में जो वीडियो थी वो काफ़ी लोगों ने पसंद की थी, उसके अंदर मैंने बेसिकली रैंडम मोटरसाइकिल्स को चुना था तमाम कैटेगरीज के। आज हम कैटेगरी वाइज देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं 150 सी कैटेगरी को। आज की वीडियो हमारी डेढ़ सौ सी कैटेगरी के ऊपर है कि हमारे पास जो डेढ़ सौ सीसी के मोटरसाइकिल्स हैं उनमें डेली यूजेज के कौन कौन से बेस्ट मोटरसाइकिल्स आपको मिल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो आज मैं आपको टोटल तीन मोटरसाइकिल्स के बारे में बताऊंगा जो डेढ़ सौ सी कैटेगरी के अंदर सबसे बेस्ट हैं। अब इसमें प्राइस हमने कंसीडर नहीं की, इसमें सिर्फ जो कंफर्ट है, जो डेली यूजेज के लिए रिकमेंडेड चीज़ें हैं उसको देखा है मोटरसाइकिल के अंदर, अगर वो है तो इसका मतलब मोटरसाइकिल बेस्ट है। सो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। हमारे लिस्ट में जो सबसे पहले मोटरसाइकिल आता है वो है सुजुकी का G S one fifty. Suzuki G S one fifty के अंदर अब सबसे पहले फीचर्स को देख लेते हैं। इस मोटरसाइकिल के अंदर आपके पास आरपीएम है, आपके पास स्पीडोमीटर है, मोटरसाइकिल की असेंबलीज में किल स्विच आपको मिल जाता है। इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको headlight on off high low मिल जाता है। इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको सेल्फ स्टार्ट अवेलेबल मिलता है। इसके अलावा अगर मोटरसाइकिल की पेट्रोल एवरेज को देख लें तो ये मोटरसाइकिल आपको ईजिली 40-45 एवरेज दे देता है। ये मिनिमम की बात कर रहा हूँ मैं। अगर हम मैक्सिमम की बात करें तो 55 प्लस ये मोटरसाइकिल आपको एवरेज दे देता है। अब अचीव करने वाले आप होंगे, अगर आप अचीव कर सकते हैं तो ये मोटरसाइकिल इतनी पोटेंशियल रखता है कि ये 55 प्लस आपको एवरेज दे दे। अब उसमें आपको करना ये पड़ेगा कि आपको स्पीड अपनी मेंटेन रखनी पड़ेगी, यानी कि आपको पचास, चालीस से 50 के दरमियान फिरना पड़ेगा और मोटरसाइकिल की मेंटेनेंस लाजमी है। टाइम टू टाइम मेंटेनेंस करवाएंगे, मोटरसाइकिल आपको उस तरह का रिस्पॉन्स देगा। इसके बाद अगर हम बात करें इस मोटरसाइकिल की मेंटेनेंस की, तो इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको मेंटेनेंस का कोई इतना ख़ास इशू नहीं होता। इस मोटरसाइकिल की मेंटेनेंस ईजी है और ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं है इसकी मेंटेनेंस की। और इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको मैकेनिक्स का इशू नहीं बनने वाला, मैकेनिक्स इसके ईजीली अवेलेबल होते हैं। और सबसे मेन चीज़ कंफर्ट। जहाँ तक इसकी कंफर्ट का ताल्लुक है तो कंफर्ट में ये मोटरसाइकिल अच्छा है। मोटरसाइकिल की सीट जो है वो नॉर्मल आप कह सकते हैं, ना ज़्यादा बुरी है ना ज़्यादा अच्छी है। लेकिन अगर आप इसमें कोई फॉर्म वगैरह चढ़वा लेते हैं, यानी कि एक्स्ट्रा आप कुछ इसके अंदर ऐड कर लेते हैं तो सीट इसकी बेहतर हो जाती है। अगर आप इसकी सीट का फॉर्म ही चेंज करवा लें तो वेल एंड गुड। लेकिन अगर आप ना भी चेंज करवाएं तो मोटरसाइकिल की सीट इस काबिल है कि आप इसमें शहर का सफ़र ईज़िली कर सकते हैं। इस मोटरसाइकिल के अगर शॉक्स की बात करें तो मोटरसाइकिल के शॉक्स काफ़ी अच्छे हैं। मोटरसाइकिल के अगर इंजन की बात की जाए तो इंजन में आपको ओवरहेड कैमशाफ्ट टेक्नोलॉजी मिल रही है। इस मोटरसाइकिल के इंजन में बैलेंसर इंस्टॉल नहीं है, जिसकी वजह से आपको कुछ ना कुछ वाइब्रेशंस फील होती हैं। लेकिन अगर कंफर्ट को ओवरऑल रेट किया जाए तो मैं इस मोटरसाइकिल को सेवन आउट ऑफ टेन नंबर दूंगा। तो मेरे ख्याल में इस मोटरसाइकिल की जो कंफर्ट है वो अच्छी है।
अगर फैमिली यूजेज की बात की जाए तो मोटरसाइकिल पे आप फैमिली इजीली बिठा सकते हैं, इसकी सीट सीधी है, ठीक है। फैमिली दो बच्चों समेत आप इस मोटरसाइकिल पे इजीली राइड कर सकते हैं और कंफर्टेबली राइड कर सकते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट मोटरसाइकिल की तरफ चलते हैं। उससे पहले मैं आपको इसकी प्राइस बता देता हूँ। तो इस मोटरसाइकिल की सुजुकी जी एस वन फिफ्टी की जो करंट प्राइस चल रही है वो है three lakh eighty two thousand rupees. इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट मोटरसाइकिल आ जाता है वो है सुजुकी का जी आर वन फिफ्टी। तो सुजुकी जी आर वन फिफ्टी आप सब जानते होंगे, सुजुकी जी आर वन फिफ्टी को कुछ टाइम हो गया पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जी एस इससे काफ़ी पुराना है। जी आर इसके काफ़ी बाद लॉन्च हुआ है और जो चीज़ें मिसिंग थी जी एस के अंदर वो जी आर के अंदर इंट्रोड्यूस की गई थी। अब मैं आपको कुछ हाईलाइट कर देता हूँ कुछ चीज़ें। अब सबसे पहले डिज़ाइन आपके सामने है। सुजुकी जी आर वन फिफ्टी का कम्प्लीटली न्यू डिज़ाइन बनाया गया है और काफ़ी बेहतर इसको लुक दी गई है। इसके अलावा इसके अंदर फीचर्स की एडिशन की गई है। मीटर इसका जो है उसमें आपको R P M, speedometer, fuel gauge वगैरह सब कुछ अवेलेबल मिलेगा। इसके अलावा अगर असेंबलीज़ की बात कर लें तो इस मोटरसाइकिल की जो असेंबलीज़ हैं उसमें आपको तमाम चीज़ें अवेलेबल मिलेंगी। इसके अलावा अगर हम बात करें मोटरसाइकिल के टैंक की तो मोटरसाइकिल का टैंक 12.5 लीटर्स का टैंक मिल जाता है आपको। और इस मोटरसाइकिल के अंदर जो आपको पेट्रोल एवरेज मिल जाती है वो मिनिमम भी आपको 40 तक मिल जाती है इस मोटरसाइकिल से पेट्रोल एवरेज। और अगर मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम इसकी 48 तक अभी देखी गई है। 45 से 48 तक ये मोटरसाइकिल एवरेज देने की सलाहियत रखता है, लेकिन अगर आपको इससे बेहतर मिली है तो कमेंट्स में लाजमी बताएं। इसके अलावा अगर हम इस मोटरसाइकिल की DAILY USUAGE के बारे में बात करें तो इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको सीट जीएस से काफ़ी बेहतर मिलेगी, शॉक्स आपको अच्छे मिल जाएंगे इस मोटरसाइकिल के अंदर। और इस मोटरसाइकिल के अंदर जो इसका इंजन है इसमें बैलेंसर भी इंस्टॉल किया गया है, जिसकी वजह से मोटरसाइकिल वाइब्रेशंस काफ़ी कम प्रोड्यूस करता है और काफ़ी कम वाइब्रेशंस होने की वजह से मोटरसाइकिल की कंफर्ट में काफ़ी बेहतरी आ जाती है। ये मोटरसाइकिल काफ़ी कंफर्टेबल आपको मिलता है अगर आप इसको कंपेयर करते हैं जीएस के साथ। तो इस मोटरसाइकिल की इसी वजह से काफ़ी प्राइस हाई है। अगर इसकी प्राइस की बात कर ली जाए तो सुजुकी का जो जी आर वन फिफ्टी है इसकी आपको करंट प्राइस मिल रही है तकरीबन five lakh forty seven thousand rupees. इसके बाद हमारे पास जो लास्ट में मोटरसाइकिल आ जाता है वो है होंडा का सी बी वन फिफ्टी एफ। अब Honda C B one fifty F की अगर DAILY USUAGE की बात करें तो इस मोटरसाइकिल में आपको कंफर्ट जी आर वाले मिल रही है, डिज़ाइन आपको काफ़ी ज़बरदस्त मिल रहा है इस मोटरसाइकिल का। इस मोटरसाइकिल के अंदर मीटर में भी तमाम चीज़ें अवेलेबल हैं। इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको किल स्विच मिसिंग मिलता है, बाकी सब कुछ इसके अंदर अवेलेबल है, जैसे कि डिपर हो गया, सबस्टार्ट हो गया, तो ये सब कुछ इसके अंदर अवेलेबल है। डिज़ाइन वाइज जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपके सामने है, आपके पास फ्रंट पे होंडा इसको क्लेम करता है कि फॉग लाइट्स हैं, लेकिन ये बेसिकली मेरे ख्याल में डी आर एल्स हैं इसकी। और इसके अलावा इस मोटरसाइकिल के अगर इंजन को देखें तो वन फिफ्टी सी कैटेगरी का इंजन आपको मिल जाता है, जिसकी पिकअप बहुत ज़बरदस्त है। टॉर्क वाइज ये मोटरसाइकिल काफ़ी अच्छा है। और अगर बैलेंसर की बात करें तो बैलेंसर इस मोटरसाइकिल के इंजन के अंदर अवेलेबल है, जिसकी वजह से आपको कंफर्ट वाला मसला नहीं होता। मोटरसाइकिल की सीट काफ़ी ज़बरदस्त है।
शॉक्स अच्छे हैं इस मोटरसाइकिल के। और अगर इसका इंजन इंजन की बात करें तो इंजन में बैलेंसर है, जिसकी वजह से मोटरसाइकिल की कंफर्ट बहुत ज़बरदस्त हो जाती है। कंफर्ट में मेरे ख्याल में ये मोटरसाइकिल और G R one fifty almost same है। इसके बाद अब इसके फैमिली यूजेज के बारे में बात करते हैं तो फैमिली यूजेज में मेरे ख्याल में ये मोटरसाइकिल बहुत अच्छा साबित नहीं होगा। अगर आप दो बंदे हैं तो फिर तो मसला नहीं है, फिर इतना इशू नहीं है, फिर एडजस्टमेंट हो जाती है इसके ऊपर। लेकिन अगर दो से ज़्यादा हैं, यानी कि फैमिली प्लस दो बच्चे, तो फिर इस मोटरसाइकिल पे इशू बन सकता है, क्योंकि इस मोटरसाइकिल के ऊपर अगर आप बच्चों को बिठाते हैं टैंक के ऊपर तो टैंक इसका स्ट्रेट नहीं है, जिसकी वजह से बच्चों को भी मसला होगा और आप भी मोटरसाइकिल सही तरह नहीं चला पाएंगे। तो फैमिली के लिए थोड़ा सा इशू है। बाकी मोटरसाइकिल की कंफर्ट में कोई इशू नहीं है। जहाँ तक पेट्रोल एवरेज का ताल्लुक है तो पेट्रोल एवरेज इस मोटरसाइकिल की नॉर्मल मैं कहूँगा, बहुत अच्छी नहीं कहूँगा। इस मोटरसाइकिल की जो पेट्रोल एवरेज आपको मिल जाती है वो मिनिमम पैंतीस तक मिल जाती है, मैक्सिमम इसकी फोर्टी फाइव से फिफ्टी के दरमियान है। तो अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूं तो मैं इस मोटरसाइकिल को थोड़ा सा खींच के चलाता हूं और मुझे उस हिसाब से ये मोटरसाइकिल थर्टी थ्री से थर्टी फाइव के दरमियान एवरेज दे रहा है। सो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। अब मैं आपको प्राइस बताता हूँ इस मोटरसाइकिल की। तो जो होंडा का C B one fifty F है, इसकी आपको जो करंट प्राइस मिल रही है वो है four lakh ninety three thousand nine hundred rupees. Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।